हेलो फ्रेंड्स, मैं अनुपम, आप सभी का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम karela ki sabji बनाएँगे। एकदम अलग तरीके से करेले, ये करेले कड़वे भी नहीं लगेंगे और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं, बच्चों को तो बहुत ही पसंद आएँगे। सबसे पहले हम करेले ले लिए हैं ढाई सौ ग्राम। अब हम इनको काट लेते हैं। देखिए इस तरह से काट लेना है, नीचे डंठल से अलग नहीं करना है, इस तरह कलियों में काट लेना है और बीजे निकाल देना है। ये करेला खाने में बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगेगा और बच्चे भी आराम से खा लेंगे। देखिए इस तरह से काट लेना है कलियों में। ऐसे ही सभी करेले काट के रख लेते हैं एक thali में। देखिए हमने काट लिया है। अब हम थोड़ी सी हल्दी डाल देते हैं और थोड़ा सा नमक और अच्छे से मिक्स कर देते हैं। मिक्स करके आधा घंटा रख देते हैं ढक के, जिससे इनका पानी निकल जाएगा। देखिए इस तरह से मिक्स कर लेना है। अब हम ढक के रख देते हैं इनको आधा घंटा के लिए। आधा घंटा हो चुका है। देखिए करेले नरम हो चुके हैं। इस तरह से निचोड़ देना है पानी को, इससे कड़ुआपन चला जाता है करेले का। एक प्लेट में अलग रख लेना है। देखिए कितना सारा पानी निकला है, यही कड़वा पानी रहता है। अब हम थोड़ा सा लहसुन का पेस्ट डाल देते हैं और थोड़ी सी लाल मिर्ची और थोड़ी सी कश्मीरी मिर्ची। इसी जगह अमिया का पेस्ट भी डाल सकते हैं या फिर आमचूर डाल सकते हैं। अब धनिया पाउडर एक चम्मच, स्वादानुसार नमक। नमक कम ही डालना है क्योंकि पहले भी नमक पड़ चुका है। अब थोड़ी सी सौंफ डाल देते हैं क्रश करके और थोड़ा सा दो चम्मच बेसन, एक चम्मच चावल का आटा। अब हम सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं जिससे करेलों में अच्छे से चपक जाए। देखिए इस तरह से अच्छे से चिपका लेना है। अच्छे से चिपक नहीं रहा इसलिए थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। ऐसे ही छिट्टा मार के पानी डाल देना है, बहुत गीला नहीं करना है इसको।
देखिए, हमने चिपका लिया है मसाला और बेसन और चावल के आटे को। अब हम इनको तल लेते हैं। एक कढ़ाई में सरसों का तेल ले लिया है, तेल भी गर्म हो चुका है। अब इस तरह से करेला डाल देते हैं और बीच बीच में चलाते रहना है। सच मानिए, करेला खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगता है, क्रिस्पी भी बहुत बनता है। देखिए, हमारे करेले तैयार हो चुके हैं, इनको हम निकाल लेते हैं एक thali में। सेकेंड बैच के भी ऐसे ही तल लेते हैं। देखिए, हमारे करेले बनके तैयार हो चुके हैं, कितने क्रिस्पी दिख रहे हैं और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आप ऐसे भी खा सकते हैं रोटी, पराठा या फिर दाल चावल के साथ में। देखिए कितने क्रिस्पी दिख रहे हैं। आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली मेम्बर दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक रखिए अपना ढेर सारा ख्याल। देखिए कितने टेस्टी करेले हैं।